जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत सारे युवाओं के मन में एक प्रश्न रहता है कि धर्मगुरु की जो पोस्ट बहुत अच्छी होती है, लेकिन जब हम ट्रेनिंग करने जाते हैं पुणे तो क्या वहाँ पर हमारी शिखा काट दी जाती है, क्या हमको वहाँ पर यज्ञोपवीत उतारना पड़ता है, क्या रक्षा सूत्र हमको उतारना पड़ता है, या ताबीज़ गले से उतारनी पड़ती है। बहुत सारे ऐसे प्रश्न थे। कुछ अंदर की रहस्यमयी घटनाओं का भी चर्चा करूँगा जो आपको शायद कभी सुनने को नहीं मिलती हों, उन पर भी हम बात करेंगे। आज उन सैनिकों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है जो पहले जीडी में थे, वो RTJCO की भर्ती देखना चाहते हैं, या जो भर्ती हो गए हैं तो क्या उनको रिजाइन देना पड़ता है, उनका प्रमोशन होता है। हर एक प्रकार की जानकारी आपको मिलने वाली है। क्या होता है, हर एक चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक बाहर से होता है, एक अंदर से होता है। तो हम देखते हैं कि सैनिक वर्दी पहन के घूम रहा है, ड्यूटी कर रहा है, बढ़िया महाराज ए के फोर्टी सेवन टांग रखा है, तो आपको लगता है क्या ज़िंदगी है, कितनी अच्छी है। लेकिन उनसे पूछो कितना त्याग होता है, कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कर्तव्य पालन में क्या क्या दिक्कतें आती हैं, वो सिर्फ उसके हृदय को पता होता है। ऐसी आर्मीधर्मगुरू का पद जितना बाहर से आपको अच्छा लगता है, अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया, लेकिन अंदर क्या क्या होता है ये आपको पता नहीं रहता है। उनके साथ कैसा व्यवहार होता है, कितनी रिस्पेक्ट मिलती है, क्या उनको यूनिफॉर्म पहननी पड़ती है, क्या उनको शिखा काटनी पड़ती है, किन किन चीज़ों से उनको गुजरना पड़ता है, इस पर चलो आज हम प्रकाश डालते हैं महाराज। जब भी कोई आर्मीधर्मगुरू का बंदा पुणे जाता है हमारे ट्रेनिंग के लिए, तो क्या वहाँ पर शिखा काटनी पड़ती है, इस पर हम बात करेंगे। महाराज वैसे शिखा काटना ऐसा कोई अलाउ ही नहीं है, हिंदू बाहुल एरिया है, यानी कि हम देश कह सकते हैं, यहाँ पर शिखा काटना अलाउ नहीं होता है। लेकिन एक घटना मैं बता रहा हूँ, एक हमारे भाई ने एक हमको घटना बताई कि गुरुजी एक हमारे बैच में क्या होगा पता नहीं, एक हमारे इंस्पेक्टर साहब थे, उन्होंने वहाँ पर ये घोषणा करी कि भैया आप लोग शिखा नहीं रखोगे, शिखा काटोगे, मैं आपको तभी ट्रेनिंग कराऊंगा। ऐसा सुनने को मिला, ऐसा हमें बताया गया, मैं वो घटना आपको बता रहा हूँ। तो क्या होता है महाराज वहाँ पर कि कई लोगों ने इसका विरोध किया कि हम शिखा तो नहीं काटेंगे भैया, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने स्वार्थ के लिए ना धर्म को भी बेच देते हैं, अपने नियमों को भी तोड़ देते हैं, अपनी संस्कृति की ऐसी तैसी कर देते हैं। तो उसमें एक थे महाराज, अब मैं नाम तो नहीं लेना चाहता, उन्होंने क्या किया, शिखा काट दी। मतलब एक बंदे ने जब शिखा काट दी तो सामने वाले कम्युनिस्ट विचारधारा के जो इंस्पेक्टर साहब थे, उन्होंने सोचा कि चलो ठीक है अब तो सबको काट लेनी चाहिए। तो उन्होंने सबको अलाउ किया कि भाई तुमने क्यों नहीं काटी जब इसने काट दी तो, जो कि सभी बंदे मना कर रहे थे हम नहीं काटेंगे, उसमें से एक महाराज लोभ ललाच टाइप के बंदे जो थे, उन्होंने डर से, भय से, या फिर पता नहीं क्या था महाराज, उन्होंने काट दी तो उनको सह मिल गई कि भाई सभी लोग काटो, तो सबने विरोध किया महाराज। अब ये मुद्दा थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ा, ठीक है, और ऊपर गया महाराज, अधिकारियों तक गया, तो पता चला वहाँ पर कि ऐसी ऐसी बात है। तो महाराज फिर ऊपर से डंडा हुआ, यानी कि ऊपर से मनाही की गई कि ऐसा नहीं करना चाहिए था, ऐसा नहीं करना चाहिए भाई। आर्मीधर्मगुरू का जो पद है वो एक सम्मानित प्रतिष्ठा वाला पद है, इसकी रक्षा और संरक्षण हमें करना चाहिए भैया। तो उनके जो नियम थे वहाँ पर उनको कंटिन्यू कायम रखने के लिए ऊपर से ऑर्डर आया कि किसी की शिखा नहीं कटेगी, यज्ञोपवीत नहीं जाएगा।
पहले ऐसा हुआ है, कुछ गलतियाँ हुई हैं, लेकिन फिर वहाँ पर उनको बाकायदा महाराज ईमानदारी से उनकी ट्रेनिंग कराई गई। आप शिखा, इसका मतलब है कि आप शिखा रख सकते हो, वहाँ पर यज्ञोपवीत धारण कर सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप शिखा ही काटो। लेकिन यहाँ पर एक बात हमको सीखने को मिलती है महाराज, जब भी कभी हमारी धर्म संस्कृति पर जब भी प्रहार होता है तो आपको मंगल पांडे की तरह डटकर उसका सामना करना चाहिए। ये शिक्षा हमको यहाँ से प्राप्त होती है। ऐसा नहीं है कि आपको किसी ने नौकरी दे दी या किसी विभाग में चले गए तो वहाँ पर अपनी धर्म संस्कृति को त्याग कर महाराज वल्ली आर्थिक पहलू बनकर आपका जीवन रह जाए, इसका भी हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो वहाँ पर ऐसा होता है, फिर बाद में उन इंस्पेक्टर साहब का वहाँ से ट्रांसफ़र होता है, उनको भगा दिया जाता है, उनको खरी खोटी सुनाई जाती हैं और सभी बंदों का जो संरक्षण था, यानी कि जो उनके जो नियम थे और उनकी जो संस्कृति थी, उसकी प्रॉपर तरीके से रक्षा होती है। तो कहने का तात्पर्य अंदर ही घटना एक बंदे ने मुझे बताया, गुरुजी ऐसा हुआ था, यहाँ पर एक बार प्रयास किया गया था, लेकिन जब बंदे सब एक हो गए, सब में एकता थी, तो ऐसा, ऐसी घटना नहीं हो पाई। और नहीं तो वास्तव में हमको सबको शर्मिंदगी महसूस होती, मुझे भी कुछ अच्छा नहीं लगता, भले ही नौकरी मुझे छोड़नी पड़ती, लेकिन हम ऐसा तो नहीं कर सकते थे। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप एक हो जाते हो, आपके अंदर एकता होती है, तो कोई भी ताकत आपको हिला नहीं सकती। अगर इसी में से दो तीन बंदे विरोध करते हो, सभी बंदे सहमत हो जाते हैं, तो मैं गारंटी से कहता हूँ आर्मी है भैया, आपको डंडा करके आपको पनिशमेंट करती, ध्यान रखना वो, यानी कि वो आपकी नहीं सुनते। लेकिन एकता में बड़ी ताकत होती है, जब एकता होती है तो कोर्ट रात को बारह बजे भी खुल जाती है। जब एकता होती है महाराज तो न्याय देना ही पड़ता है जब लोग सड़कों पर उतरते हैं। तो इसका मतलब ये होगा कि एकता ही सबसे बड़ी ताकत है। अगर आपको धर्म संस्कृति की रक्षा करनी है, अगर आप अपने धर्म से प्रेम करते हो, संस्कृति से, किसी भी धर्म के व्यक्ति में नहीं बोल रहा हूँ महाराज, जैसे मौलवी हैं वो अपनी दाढ़ी रखते हैं, सिख हैं वो अपनी पगड़ी पहनते हैं, तो उनके जो संस्कृति है उसकी रक्षा तभी जब उनके अंदर हिम्मत होगी, साहस होगा और महाराज सब कुछ त्यागने का भाव होगा। यानी कि सकाम भाव से कार्य करोगे तो कुछ नहीं कर पाओगे, निष्काम भाव से कार्य करोगे तो सभी चीज़ें लागू हो जाती हैं महाराज। तो ये घटना थी, मैं आपको बता रहा था। इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब है कि आपको शिकार नहीं काटनी पड़ती, यज्ञोपवीत धारण कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं ट्रेनिंग के दौरान की सैलरी कितनी मिलती है। अभी जो लड़के जाएंगे उनको सैलरी कितनी मिलेगी उस पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। देखो महाराज, अगर हम सैलरी की बात करें ट्रेनिंग के दौरान, तो इनकी आज जो बेसिक सैलरी वो छत्तीस हज़ार पाँच सौ है, ध्यान रखना छत्तीस हज़ार पाँच सौ सैलरी है, सत्रह अठारह यानी कि टोटल जोड़ोगे तो आज इनकी सैलरी है सिक्सटी फाइव थाउजेंड, इनकी पैंसठ हज़ार रुपये इनकी सैलरी है टोटल जो इनके हाथ में आती है। ट्रेनिंग के दौरान, ट्रेनिंग के बाद भी चलती रहती है। अगर इनका ट्रांसफ़र ग्लेशियर होता है, लद्दाख होता है, गुवाहाटी होता है, या फिर ऐसे एरिया में होता है जो थोड़ा सा संवेदनशील है, बहुत ज़्यादा गंभीर है, तो वहाँ पर इनको पचास पचास हज़ार तक अलाउंस मिलता है। जिसकी अभी एक हमारे भाई थे, कई भाई ऐसे भाई हैं जिनका ट्रांसफ़र वहाँ पर हुआ है ग्लेशियर, तो उनकी पचास बावन बावन हज़ार तक अलाउंस है हमारा, समझ सकते हो, पैसे की कोई कमी नहीं है, पैसा अच्छा खासा। लेकिन यह है ग्लेशियर में पता है कि बहुत रिस्क होता है, बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, जिसे हम सियाचिन बोलते हैं, कई लोग शहीद होते रहते हैं, आप सुनते रहते होंगे। तो ये एक वाली चीज़ हो गई। एक बंदा हमारा भाई पूछ रहा था कि सर इसमें हमको यूनिफॉर्म कितनी पहननी पड़ती, क्या पहननी पड़ती। देखो भाई, आर्मी की यूनिफॉर्म आपको प्रॉपर पहननी पड़ती है, लेकिन जो आर्मीधर्मगुरू का पद होता है, इसमें जो यूनिफॉर्म की बात आती है तो इनको यूनिफॉर्म नहीं पहननी पड़ती, कुर्ता पजामा ही पहनते हैं सुबह से लेकर शाम तक। लेकिन जब कोई विजिट होता है, अधिकारी लोग आते हैं तो इनको फिर यूनिफॉर्म पहननी पड़ती है, या फिर कोई शस्त्र वगैरह पूजन होता है, जब इनको कहीं बाहर जाना पड़ता है सेंटर से तो ये फिर अपनी यूनिफॉर्म में जाते हैं। अगर सेंटर में ही सब कुछ हो रहा है तो फिर इनको यूनिफॉर्म नहीं पहननी पड़ती, कुर्ता पजामा ही पहनना पड़ता है महाराज। ठीक है प्रभु, अगर आपका मान लो कहीं ट्रांसफ़र हो रहा है, बटालियन के साथ में जा रहे हो, पूरी टीम जा रही है, तो अगर रास्ते में कोई मंदिर मिलता है या रेलवे स्टेशन में कोई मंदिर है तो वहाँ पर पूजा पाठ होता है वहाँ पर, तो हो सकता है वहाँ पर आपको वर्दी पहननी पड़े, क्योंकि बाहर हो, सिविलियन के साथ में हो, आसपास देख रहे हैं स्टेशन के लोग, तो हो सकता है कि आपको वहाँ पर यूनिफॉर्म पहनने पड़े पूजा के समय, बाकी अंदर तो कुर्ता पजामा। अब हम बात करते हैं जो भाई हमारा पहले से आर्मी में है, जब वो धर्मगुरु पद पर ट्रांसफ़र होता है तो उस पर महाराज प्रमोशन होता है या फिर उसको रिजाइन देना पड़ता है। देखो महाराज, रिजाइन नहीं देना पड़ता, उसका प्रमोशन होता है। आप चाहोगे उसको दो दो पेंशन मिले, दो दो पेंशन भी नहीं मिलती, यानी कि उसका ट्रांसफ़र हुआ है उसी विभाग में, ध्यान रखना। क्योंकि जब उसकी भर्ती होती है तो उसके डिपार्टमेंट से उसकी पूरी भर्ती होती है, उनकी डिपार्टमेंट ही उसका घर बन जाता है, वेरिफिकेशन वहीं से होगी, डॉक्यूमेंट सब कुछ वहीं से होगी, मेडिकल यानी कि बाय बाय सब कुछ इंटरव्यू वहीं से होता है सीओ साहब के यहाँ से। ये अलाउ करते हैं और वहाँ से टेक होता जाता है। अगर आप आगे बढ़ रहे हो तो ये लोग यहाँ से मार्क करते जाते हैं और आप आगे बढ़ जाते हो। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप जीडी में पहले से हो, धर्मगुरु पद पर अगर भर्ती हो रहे हो तो आपको रिजाइन नहीं देना होता, आपका प्रमोशन होता है, आपको दो दो पेंशन नहीं मिलती, एक ही उसी में आपकी पेंशन जुड़ जाती है। अगर मान लो आपकी नौकरी पंद्रह साल हो गए माना कि, और धर्मगुरु में आपने दो साल और नौकरी कर ली, सत्रह साल हो गए, तो आपको पेंशन आपकी लागू है कोई, क्योंकि आपने कार बंद नहीं किया, कार कंटिन्यू उसी विभाग में आप कर रहे हो। तो इसका मतलब है कि आपको प्रमोशन होता है, ना कि आपको रिजाइन दे के धर्मगुरु को ज्वाइन करना पड़ता है। तो बहुत सारी ऐसी बातें थी जो आपको नहीं पता था, जिसके बारे में बता रहा था। इसका मतलब ये होगा कि भैया हर एक पोस्ट में समस्या तो सब में है महाराज, लेकिन बात ये है कि आप कितने संतुष्ट किन चीज़ में रहते हो, आप अपना कार्य कैसे कर रहे हो। अगर आपके अंदर सार्वभौमिकता है, हर व्यक्ति के प्रति प्रेम है, समर्पण है, त्याग है, तो आप कैसी भी परिस्थितियों में अपने धर्म की रक्षा कर सकते हो, आप अपनी संस्कृति रक्षा कर सकते हो और आप अच्छे से नौकरी कर सकते हो खुशनुमा। देखो नौकरी कोई भी हो महाराज, शांति किसी में नहीं है, काम सब में होता है, फ्रस्ट्रेशन सब में होता है, लेकिन उसी नौकरी को अगर हम अपना मंदिर मान लें महाराज और पूजा के तौर पर अपने कर्तव्य का पालन करते रहें तो वही हमारी भक्ति बन जाती है। और जहाँ भक्ति बन जाती है समर्पण अपने आप हो जाता है, त्याग अपने आप आ जाता है महाराज। और ध्यान रखना, जहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं वही हमारा स्वर्ग बन जाता है। तो एक वीडियो था, आप लोग बताना ये वीडियो आपको कैसा।